ऑंडिय को पता है क्योंकि वह गोध लिए हुए का नियुक्त वी टोकेगा नीगे बिल्कुल भी टोकना का बिच में अब कॉई बोलेगा बीच में अब बिच में आप कोई भी बोलेगा वीच मेरी बात पूरी होगी कि संवे कि ये खिसान जो है सरकार को क्या मैशेज़ देना चाह रहे हैं करेंगे और MSP की गारंटी नहीं देंगे तो हम यहां से नहीं हटने वाले साफ साफ कह रहा हूं मैं कि वह पराय क्लास चल रही है कहीं बेड़ जो फॉन लो सब पास रखते हैं बॉक्स को अपने साथ रहो लगाया पॉन घ्लास ली बुक्स में जो पड़ाई करनी है करी जो कौपी में लिखना रिका बस अपना काम करेंगे बिल्कुल कर दिया है कि अगर अच्चा है अगर हम ऑंलाइं क्लास ले सकते तो लेंगे किसान बार बार ये कहते हैं कि अगर वापसी नहीं चवबीश तक बैटेंगे लिए तो आपको नहीं होगा किसान अपने हखो की सई को सई कहेगा गलत को गलत कहेगा ठीक है अगर एक जाएगा तो चार आएंगे अगर एक अपना खेट पे जाते है तो उसके उदर गाहों से चार आएंगे लोग अब अभी से जूट चुकिया मतलब आप छोटे हैं जिसे बच् सब्सक्राइब कर रही है इसमें आपका क्या सोचते इस बात को देखिए फंडिंग देखिए कुछ नहीं है अगर वो यहां पर आके देखें मुझे एक वीडियो दिखा देजा पर फंड ले रहे हूं जांदे पैसा ले रहे हो किसान कॉंग्रेस से कोई और पार्टी से आप बुल्सक्राइब कर रहे हैं और वाने हाले हैं तुम कुछ भी कर लो तुमने इतनी कोशिशे कर लिए अंदोलन को जाडने के लिए यहां से नहीं अटेगा किसान अब तो क्या रहे लखनो जाने के लिए जाएंगे राकेश चिकेज़ जी होके भी आगए और वहां पर भी एक लगेगा हमारा वहां पर भी अच्छा रहेगा उदर भी एक जैसे यह गाजीपूर बोडर है वहां पर भी ऐसे एक यह सारे बोडर जैसे हैं वैसे लगाया दोस्तों देखिए जो चुनाबों में इनको पता लगेगा जब चुनाब के रिजल्ट आएंगे ना तो सबको पता लग जाए कि हमारी क्या डोस्ती अच्छे गोधी मीडिया जो बोलते हैं लोग गोधी मीडिया वह आपके बारे में जो देखा रहे हैं तो आपको कैसा ल देखिए एक किसान है और यह सारे किसान नेता हैं इसलिए ऐसे ना कहा जाएं वह भी हमारे साथ हैं वह भी अपने बस हकों की लड़ाई लड़ रहे हैं बस वह हैं कि थोड़ा जोरे करते हैं जगहों पे जाते हैं और मैं अपने पिता श्री डॉक्टर नरेंदर सिंग हमने यात्रा करी मैंने आपको इंटर्व्यों बताया हुआ है और साथ जो जितने भी देख रहे हैं उनको पता भी है अच्छा यहां नब्बे साल के बुड़े आगे 100 साल के भी हैं जवान भी है और आप छोटे तो क्या आप की टुकड़ी भी आने वाली है आप छोटे च ठीक है मुझे सब बताया मैं भी बताता हूं आपको देखिए जो सबसे पहला कानून है वह मंडी को लेकर है और जो दूसरा कानून है शोरेज को लेकर है और जो तीसरा कानून है वह कॉंटेक्ट फार्मिंग को लेकर है ठीक है अब मैं कानून बताऊंगा किसान का ठीक है सबसे पहला कानून था मंडी को लेकर अब देखिए इन्हों ने काया वह लोग इंडिया में तुम अपनी फसल कहीं भी भी सकते जहां पर अच्छी रेट मिले ठीक है इसलिए अब यह वह किसान जो है वह पहले सबसे पहले गारी करेगा किराय पे फिर रास्ते में उस जिस से अच्छे सही रेट मिलेंगे जो तैय रेट है उस पे मिलेगा और अगर देखिए यह देखिए जो वह विचारा उसको शेयर का रास्ता चिज़े पता नहीं होता वह कहां गूंता फिरेगा कि कहां पर अच्छी रेट मिल रही है अब सीधा सिधा सिधा कॉंटेक फा कर सकते हैं अब अब कहते हैं कि यदि अब कर सकते हैं सारी इसारी अ चुर कर कर लें तो सतंु ना प्तियोंS वह सारे गोडामों terrorists कर रेंगे भassung तो चैहेंगे नवहां अस्ट расскahit मिलता है वह शेंपू, एक रुपे का दो, दो, रुपे का ऐसे बिक्ए का पिराटा एसे बैके की चीजें किसान की हुगा हुए अब देखिए अब मैं contact farming का बताता हूँ अब जो company है और एक जैसे किसान है इन दोनों के बीच में contact होगा और उस जो कागज होगा उसमें लिखा होगा कि जो आपकी rate की जो फसल की आपकी rate है उस पे आपको मिलेगा आपकी फसल बेचेंगे उस पे मिलेगा आपको ठीक है अब जो किसान contact farming नहीं करना चाहता ठीक है या तो फिर वो मंडी में बटकता रहेगा कि भाई मुझे कहीं rate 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 चाहिए मुझे अच्छी ठीक है तो उसको जवर्दस्ती फिर contact farming करनी पड़ेगी अब जिसको नहीं चाहि तो इसलिए जो MSP की guarantee है वो मिलनी चाहिए जिससे अगर वो मंडी में बेचने जाएगा तो फिर उसको आसानी होगी उसको भी पता लग जाएगा वो भी सहमत रहेगा वो भी खुश रहेगा कि मुझे मेरी फसल की rate time मिलेगी